जय हिंद साथियों, आज हम इस वीडियो में यूपी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कराने जा रहे हैं जो आपकी आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें। गाइस, जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। आपका सवाल नंबर एक है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का सेवन पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत है। आपका दूसरा सवाल है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? आपका आंसर है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। गाइज, हर वीडियो में हम आपको कुछ न कुछ रोचक जानकारी जरूर देंगे। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती प्रदेश कौन कौन से हैं या उसकी सीमा से लगने वाले राज्यों के नाम बताएं। आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की सीमा आठ राज्यों व एक केंद्रशासित प्रदेश से लगती है। उन आठ राज्यों के नाम हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड व एक केंद्रशासित प्रदेश दिल्ली से उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला चार राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला एकमात्र ऐसा जिला है जो चार राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती देश कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती एकमात्र देश नेपाल है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, केन, बेतवा और घाघरा आदि नदियां हैं। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा वर्षा होती है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में सबसे कम वर्षा होती है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषाएं कौन सी हैं? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की दो राजकीय भाषाएं हैं, हिंदी और उर्दू हैं। गाइज, उर्दू को वर्ष उन्नीस सौ नवासी में राजकीय भाषा का दर्जा दिया गया था। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि दर क्या है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि दर बीस पॉइंट दो परसेंट है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में आर्थिक संभाग क्षेत्रों की संख्या कितनी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में आर्थिक संभाग क्षेत्रों की संख्या चार है। गाइज, इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए हैं ये सभी प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में मंडलों की संख्या कितनी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में मंडलों की संख्या अट्ठारह है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में जिलों की संख्या पचहत्तर है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में नगरों और समूहों की संख्या कितनी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में नगरों और समूहों की संख्या नौ सौ पंद्रह है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में प्रथम चीनी मिल कहां पर बनी थी? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में प्रथम चीनी मिल प्रतापपुर देवरिया में उन्नीस सौ तीन में बनी थी। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में कितने नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, जबकि भारत में पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर शारदा नहर है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर पूर्वी यमुना नहर है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश की गोकुल पुरस्कार योजना किससे संबंधित है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश की गोकुल पुरस्कार योजना दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वन प्रतिशत वाला जिला सोनभद्र है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में सबसे कम वन प्रतिशत वाला जिला भदोही है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना वन्य जीव विहार कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना वन्य जीव विहार चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा वन्य जीव विहार हस्तिनापुर वन्य जीव विहार है। गाइज, यह वीडियो का लास्ट प्रश्न है। आपका सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? आपका आंसर है उत्तर प्रदेश में सबसे छोटा वन्य जीव विहार पटना वन्य जीव विहार है, जो कि एटा में स्थित है। गाइज, अगर आपको यह वीडियो वास्तव में अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। गाइज, फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर, तब तक आप मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।